कई बार लोग जैसे बोलना स्टार्ट करते हैं कि सर वो करता है ये सब कुछ, सर वो करती है ये सब कुछ, लेकिन वो ना फंसती नहीं है, उसको कोई अटैचमेंट नहीं है। जैसे आप अपनी ओर से पी रहे हैं तो जब तक चढ़ नहीं रही है तब तक आप बचे हुए हैं, जैसे ही चढ़ना स्टार्ट होगी तो फिर आप जाएंगे काम से। जय जय श्रेहित हरिवंश, आप देख रहे हैं Crazy Philosophy, मैं हूं आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद, और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Casual relationships के बारे में। Let's be very very honest with you guys, आपसी बातचीत है, बड़ी ईमानदारी के साथ बातचीत करते हैं। Why do we do it? Casual relationship, one night stand, एक टाइम पे बहुत सारे लोगों के साथ कांटेक्ट में रहना, उनके साथ इंटीमेट होना, ये चीज़ें हम करते क्यों हैं? हमारे मन में एक चीज़ फिट है कि यार इन चीज़ों में बड़ा आनंद है, बड़ा प्लेजर है, लाइफ के जो असली मज़े हैं वो इन्हीं चीज़ों में है। तो हमको प्लेजर कितने टाइम का मिलता है? 10 मिनट, 20 मिनट, 30 मिनट, ठीक है। अब मैं इन चीज़ों के लिए क्यों मना कर रहा हूं आपको, एक सेंसिबली सोच समझ के अपनी ओर से जवाब दीजिएगा। भगवान ने आप सभी को बुद्धि दी है, बुद्धि का प्रयोग करते हुए जवाब दीजिएगा। मान लीजिए हमने 10 मिनट के मजे हमें मिले, ठीक है, 10 मिनट का प्लेजर हमको मिला। अब उस 10 मिनट के प्लेजर से हम 10 महीने तक सफ़र कर रहे हैं, 10 सालों तक सफ़र कर रहे हैं, और अपनी ओर से डिप्रेस्ड हैं, स्ट्रेस्ड हैं, समझ नहीं आ रहा है, लाइफ के ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, अपने काम के ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, अपनी स्टडीज़ के ऊपर फोकस नहीं कर पा रहे हैं, अच्छी लाइफ नहीं जी पा रहे हैं, अनहैप्पी हैं चीज़ों से, डिससेटिस्फाइड है। ये कहाँ तक ठीक है आप बताओ? आप कहोगे जी बिल्कुल ठीक नहीं है, हमको तो इसलिए हम करते हैं ना, we do it कि यार हमको एक टेम्परेरी प्लेजर मिल रहा है, हमको बड़ा आनंद मिल रहा है, हमको बड़ा अच्छा लग रहा है, तो we do it. लेकिन we are gaining the pleasure of 5 minutes and we are suffering for 5 years, we are suffering for 5 months. अब ये बताओ, आप खुद ही समझो इस चीज को। हाँ, एक किस्मत वाली बात है कि जब तक आप बचे हो तब तक आप बचे हो। कई बार लोग जैसे बोलना स्टार्ट करते हैं कि सर वो करता है ये सब कुछ, सर वो करती है ये सब कुछ, लेकिन वो ना फंसती नहीं है, उसको कोई अटैचमेंट नहीं है। जैसे आप अपनी ओर से पी रहे हैं तो जब तक चढ़ नहीं रही है तब तक आप बचे हुए हैं, जैसे ही चढ़ना स्टार्ट होगी तो फिर आप जाएंगे काम से। समझ रहे हैं आप? ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप पिए और आपको चढ़े नहीं। ठीक है, अभी नहीं चढ़ रही है आपको, थोड़े से टाइम के बाद जब उसका नशा चढ़ेगा ना और फिर आप अपनी ओर से आपके ऊपर वो चीज़ हावी होगी तो फिर आप कहीं के नहीं रहेंगे, ना घर के ना घाट के। तो अभी तक अगर आप बचे हुए हैं तो भगवान का, ऊपर वाले का शुक्र है कि ठीक है, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी आपकी किस्मत आपका साथ दे रही है। लेकिन कल की डेट में जब ये चीज़ें आपके ऊपर हावी होंगी, जब ये कर्म आपके ऊपर हावी होंगे, तो फिर आप कहीं के नहीं रहेंगे। समझ रहे हो आप? तो इसलिए तो सेंसिबली भी ये चीज़ करने का कोई मतलब नहीं है। 5 मिनट के प्लेजर के लिए हम 5 महीने तक सफ़र कर रहे हैं, परेशान हैं, डिप्रेस्ड हैं, उसी की यादों में खोए हुए हैं, वो चीज़ें हमारे ऊपर हावी हो रही हैं, हमारा पर्सपेक्टिव जो है वो गलत हो रहा है, हमें केवल सेक्स ही सेक्स दिखाई दे रहा है, हमारा नज़रिया गंदा हो रहा है। हाँ, मतलब हम कर क्या रहे हैं अपनी ओर से। एक तो ये है सोल्यूशन। दूसरी चीज़ है कि यार हम सब क्या हैं, हम सब इंसान हैं, इंसान हैं कहने मात्र के, शरीर इंसान का है, चेहरा इंसानों के जैसा है, लेकिन अंदर से क्या है, अंदर से हम सुअर हैं, कुत्ता है, बंदर है, हम किसी के साथ कुछ भी करते हैं। जैसे एक बंदर है, किसी भी बंदरिया के साथ कर रहा है, एक कुत्ता है वो किसी भी कुतिया के साथ वो कर रहा है, एक सुअर है वो किसी भी सुअरी के साथ कर रहा है, समझ रहे हैं। वैसे ही हमारे अंदर कोई ईमान नहीं है, वैसे ही हमारे अंदर कोई डिग्निटी नहीं है, किसी के साथ, कभी इसके साथ, कभी उसके साथ, कभी यहाँ कभी वहाँ, तो इज्जत हमारी रह क्या गई? देखने से हम बस इंसान हैं, अंदर से भैया हम कुत्ता हैं, सुअर हैं, बंदर हैं, गधे हैं। और जानवर चलो हमसे भले, उनको भगवान ने बुद्धि नहीं दी, मन नहीं दिया, इंटेलेक्ट नहीं दिया, अच्छी ह्यूमन लाइफ नहीं दी, कर रहे हैं वो भोग योनि है। लेकिन आप, आप तो इंसान हो, आपके अंदर एक डिग्निटी है, आपके अंदर आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट है, आप एक सोशल एनिमल बोला गया है इंसान को। इंसान को एनिमल तो नहीं बोला गया है कि जी इंसान एनिमल है, नहीं बोला गया। इंसान को बोला गया जी इंसान सोशल एनिमल है, सामाजिक प्राणी है। तो थोड़ा समाज का निर्वाह करें, थोड़ा अपने आप को देखते हुए चलें, थोड़ा इंसानियत का निर्वाह करें, एक अच्छा इंसान बन जाओ। अब वो हम वो भी नहीं बन सकते तो क्या है, मतलब बाहर बाहर से हम भले ही कुछ भी बोलें, we are calling ourselves professionals कि हम ये हैं, ऐसा है, वैसा है, इतना पैसा है, ये है, लेकिन क्या है हम हम हैं भैया जानवर, हम भैया हैं एनिमल, समझ रहे आप। कई बार ये जैसे एक uh, कहावत है कि गधा, कुकर, सूकर ते भले इन सब मानुस थे जो इन चीज़ों में पढ़ते हैं, समझ रहे हो आप। तो आप समझ जाओ कि आपकी कैटेगरी कैसी है। हाँ, जो लोग आपको इन चीज़ों के लिए इंस्पायर्ड करते हैं, बोलते हैं, वो तो फिर कुछ नहीं करेंगे, वो ऐसे ही परेशान रहेंगे। कई बार हमारा मन हमको इंस्पायर करता है ना कि चलो वी डू इट, करते हैं यार, करते हैं बिल्कुल, तो हमने क्या करना स्टार्ट किया। फिर उसके बाद करके क्या हुआ, अब यही मन जिसने हमको इंस्पायर किया था ये सब कुछ करने के लिए, अब यही मन हमको जला रहा है, यही मन हमको प्रेशर में डाल रहा है, यही मन हमको डिप्रेशन में डाल रहा है, यही मन कह रहा है कि सुसाइड कर लो, यही मन कह रहा है कि यार मतलब फांसी लगा के राधे राधे हो जाओ। क्या मतलब है आप बताओ। तो इसलिए एक सेंसिबली थोड़ा सा चलें लाइफ में, सोच के समझते हुए चलें और अपनी लाइफ में एक सही रास्ते पे चलें, इंसान बने। बस इतना कहना चाहता था आपका दोस्त होस्ट कोच आनंद। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको वन ऑन वन गाइड करूं एक वॉइस कॉल के थ्रू या एक वीडियो कॉल के थ्रू, तो आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं मेरी टीम को eight two nine zero three four three zero one four पे। Thank you very much for watching this video. Stay connected, stay blessed. प्राणधन Shri Radha Vallabh Lal bless you my friend. जय हिंद, जय भारत।